Hello viewers, welcome back. I hope you are all doing well. आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं उन सभी छोटे बच्चों की जो स्कूल तो जाते हैं एंड अच्छे से पढ़ाई करते हैं, लेकिन जब बात आती है इंग्लिश में बात करने की अपनी क्लास में तो वो कंफ्यूज हो जाते हैं और नर्वस फील करते हैं। सो, आज मैं जो वीडियो लाई हूँ उनसे उनकी नर्वसनेस तो दूर होगी ही, साथ में वो कॉन्फिडेंस से भी बात करेंगे। उसके लिए आपको ये वीडियो पूरी देखनी पड़ेगी। सो, वीडियो को स्टार्ट करते हैं और हाँ, मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कर दें। क्या मैं अंदर आ सकता हूँ? क्या मैं अंदर आ सकता हूँ? May I come in? May I come in? क्या मैं अंदर आ सकता हूँ यानी may I come in, may I come in. सुप्रभात सर, सुप्रभात सर यानी good morning sir, good morning sir. अब ये भी कह सकते हैं सुप्रभात मैम, गुड मॉर्निंग मैम। आप कैसे हैं? आप कैसे हैं को इंग्लिश में कहते हैं how are you, और आपको कहना है आप कैसे हैं सर, तो आप कहेंगे how are you sir, how are you sir. देर से आने के लिए क्षमा करें, देर से आने के लिए क्षमा करें। Sorry for being late, sorry for being late, sorry for being late. आज के लिए होमवर्क क्या है? आज के लिए होमवर्क क्या है? What is the homework for today? What is the homework for today? क्या मैं इस सवाल का जवाब दे सकता हूँ? क्या मैं इस सवाल का जवाब दे सकता हूँ? May I answer this question? May I answer this question? सवाल को इंग्लिश में कहते हैं क्वेश्चन और जवाब को आंसर। कृपया स्पेलिंग फिर से बताएं। कृपया स्पेलिंग फिर से बताएं। Please spell the word again. Please spell the word again. कृपया स्पेलिंग फिर से बताएं। Please spell the word again. क्या मैं कक्षा में शामिल हो सकता हूँ? क्या मैं कक्षा में शामिल हो सकता हूँ? May I join the class? May I join the class? कक्षा यानी क्लास। क्या आप कृपया इसे एक बार और समझा सकते हैं? Can you explain it once more please? Can you explain it once more please? जब आपको कोई क्वेश्चन समझ ना आए तो आप ये कह सकते हैं इंग्लिश में can you explain it once more please. क्या आप कृपया ज़ोर से बोल सकते हैं? क्या आप कृपया ज़ोर से बोल सकते हैं? Can you speak louder please? Can you speak louder please? ज़ोर से बोलना यानी लाउडर। क्या मैं लाइट चालू कर सकता हूँ? क्या मैं लाइट चालू कर सकता हूँ? Can I switch on the light? Can I switch on the light?
वीवर्स, नेक्स्ट है, क्या मैं आपकी किताब कुछ समय के लिए उधार ले सकता हूँ? क्या मैं आपकी किताब कुछ समय के लिए उधार ले सकता हूँ? May I borrow your book for a while please? May I borrow your book for a while please? किताब को इंग्लिश में कहते हैं बुक और उधार को बारो। मैं कल छुट्टी पर था। मैं कल छुट्टी पर था। I was absent yesterday. I was absent yesterday. मैं कल छुट्टी पर था। I was absent yesterday. Next है, मुझे दो दिन की छुट्टी चाहिए। मुझे दो दिन की छुट्टी चाहिए को इंग्लिश में कहेंगे I want leave for two days. I want leave for two days. I want leave for two days. अपनी किताब बंद करो। अपनी किताब बंद करो यानी close your books. Close your books. किताब यानी बुक। अपनी किताब बंद करो। Close your book. Close your book. Next है, अपनी जगह पर बैठे रहो। अपनी जगह पर बैठे रहो। Be seated on your place. Be seated on your place. अपनी जगह पर बैठे रहो। Be seated on your place. जगह यानी प्लेस, तो इंग्लिश में कहेंगे be seated on your place. कक्षा में शोर मत करो। कक्षा में शोर मत करो। Don't make noise in the class. Don't make noise in the class. शोर को इंग्लिश में कहते हैं नॉइस और कक्षा यानी क्लास। मुझे कुछ पूछना है। जब आपको कुछ डाउट हो तो आप टीचर को पूछ सकते हैं, वो भी इंग्लिश में। तो आप कहोगे I want to ask something. I want to ask something. मुझे इस लेसन में कुछ संदेह है। मुझे इस लेसन में कुछ संदेह है। I have some doubt in this lesson. I have some doubt in this lesson. कल के लिए होमवर्क क्या है? कल के लिए होमवर्क क्या है? What is the homework for tomorrow? What is the homework for tomorrow? कल यानी टुमारो, तो हम कहेंगे what is the homework for tomorrow? मैं परीक्षा के लिए तैयार हूँ। मैं परीक्षा के लिए तैयार हूँ। I am prepared for the test. I am prepared for the test. तैयार यानी prepared. I am prepared for the test. मैंने अपना होमवर्क कर लिया है। मैंने अपना होमवर्क कर लिया है। I have done my homework. I have done my homework. मैंने अपना होमवर्क कर लिया है। I have done my homework. Viewers, ये कुछ सेंटेंसेस थे जिसको हमने इंग्लिश में ट्रांसलेट किया। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो लाइक, शेयर, कमेंट और।